Hello guys, welcome back and back the welcome. तो स्वागत है आपका हमारे चैनल haunting night पे। तो बिना वक्त को ज़ाया किए शुरू करते हैं आज की एक्सप्लेनेशन। मूवी के स्टार्टिंग में हम एक डॉनी नाम के स्टूडेंट को देखते हैं जो कि अपनी ही टीचर के साथ फ्लर्ट करने की कोशिश करता है और उसकी टीचर उसे डिटेंशन में डाल देती है। लेकिन डिटेंशन क्लास में डॉनी की टीचर उसे सेड्यूस करती है और वो दोनों फिर इंटीमेट हो जाते हैं। फिर वो दोनों काफ़ी दिनों तक साथ मिलकर मज़े करते हैं, लेकिन एक दिन जब वो दोनों इंटीमेट हो रहे होते हैं तो पकड़े जाते हैं, जिसके बाद हम देखते हैं कि डॉनी की टीचर प्रेग्नेंट और उसकी टीचर को 30 साल की सज़ा हो जाती है और बेबी की कस्टडी डॉनी को मिल जाती है। लेकिन डॉनी जब 18 साल का होगा तभी उसे पूरी कस्टडी मिलेगी। अब डॉनी इस केस से काफ़ी ज़्यादा फेमस हो जाता है, वो बहुत पॉपुलर हो जाता है, उसकी इंटरव्यू लिया जाता है और वो काफ़ी सारे टीवी शो में भी आता है। फिर उसके पास बहुत सारे पैसे भी आ जाते हैं। फिर 28 इयर्स बाद का सीन दिखाया जाता है और डॉनी अब इतना पॉपुलर नहीं है और वो एक अल्कोहलिक पर्सन भी बन चुका है, जिसके वजह से उसके सारे पैसे भी खत्म हो जाते हैं। और दूसरी तरफ डॉनी का सॉन एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन था और बहुत रिच भी था, जो कि उसके पेरेंटेज के ट्रूथ को छुपाने के लिए अपना नाम भी चेंज कर लेता है हैन सोलो वर्गर से टॉड पैटरसन। एंड उसकी पेरेंट्स ने जो पास्ट में हरकत की थी उसके वजह से वो काफी शर्मिंदा महसूस करता था, जिसकी वजह से वो दूसरों को कहता था कि उसके पेरेंट्स मर चुके हैं ड्यू टू एन एक्सप्लोजन। और उसकी गर्लफ्रेंड का नाम जैमी होता है, जिसके साथ वो शादी करने वाला था। टॉमी के सर पर अब $43,000 का टैक्स उधार होता है और अगर उसने वो ये टैक्स नहीं दिया तो उसे जेल हो जाएगी। डॉनी जेल जाने के डर से $20 एक मैराथन रनर पे लगाता है। डॉनी और पैसे कमाने के लिए एक टीवी प्रोड्यूसर के पास जाता है। प्रोड्यूसर का नाम था मॉर्गन। मॉर्गन डॉनी के साथ काम कर चुका था जब वो एक सेलिब्रिटी था। मॉर्गन डॉनी को $50,000 ऑफर करता है अगर वो टॉड और उसकी मदर की रियूनियन करवाएगा, जिसकी न्यूज़ वो अपनी चैनल पर दिखाएगा। डॉनी उसका ऑफर एक्सेप्ट कर लेता है और नेक्स्ट डे वो टॉड के वेडिंग न्यूज़ को देखता है और वो उसे ढूंढते हुए उसके बॉस के घर चला जाता है। टॉड वह अपनी वेडिंग की तैयारियां कर रहा था और जब वो डॉनी को देखता है तो वो शॉक्ड हो जाता है, क्योंकि उसने तो सबको ये कहा था कि उसके पेरेंट्स मर चुके हैं, तो इसलिए वो डॉनी को अपना दोस्त बोलते सबके साथ इंट्रोड्यूस करवाता है। टॉड डॉनी को देखकर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है। फिर डॉनी उसे उसके डील के बारे में ना कहते हुए उसे कन्विंस करने की कोशिश करता है कि वो जेल में जाकर अपने मदर से एक दफा मिल ले, मगर टॉड उसे मना कर देता है। डॉनी वहाँ भी अपनी ऊट पटंग हरकतें करता रहता है, लेकिन डे बाय डे सब लोग उसे पसंद करने लगते हैं। टॉड एक दिन डॉनी और अपने दोस्तों के साथ एक पार्टी में जाता है। यहाँ पर डॉनी को ये पार्टी बहुत बोरिंग लगती है और वो उन सभी को अपनी फेवरेट क्लब में लेके जाता है, जहाँ टॉड और डॉनी की रिलेशनशिप भी सुधरने लगती है। फिर टॉड अपनी मदर से मिलने के लिए रेडी हो जाता है, लेकिन डॉनी उसे मना करता है क्योंकि अगर टॉड वहाँ गया तो प्रोड्यूसर भी डील के मुताबिक वहाँ पहुँच जाएगा और टॉड समझेगा कि उसके फादर ने ये सब कुछ पैसों के लिए किया, लेकिन टॉड उसकी नहीं सुनता और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में ही जेल चला जाता है। डॉनी को ये पता चलते ही वो भी टॉड को रोकने के लिए जेल पहुंच जाता है। फिर जब वो तीनों बात कर रहे होते हैं तभी मॉर्गन अपनी टीम को लेकर पहुंच जाता है और टॉड को पता चल जाता है डील के बारे में। ये सब रिवील होने की वजह से टॉड गुस्से में वहां से चला जाता है। फिर मॉर्गन भी डॉनी को कोई भी पैसा नहीं देता क्योंकि उनके एग्रीमेंट का कोई भी पेपर प्रूफ नहीं था। फिर डॉनी यहाँ से चले जाने के लिए पैकिंग करता है, लेकिन वो जैमी की बातें सुन लेता है और वो समझ जाता है कि जैमी टॉड को चीट कर रही है और उसका अपने बॉस स्टीव के साथ रिलेशनशिप है। नेक्स्ट दिन वो जाकर टॉड को सब बताने की कोशिश करता है, लेकिन जैमी उसे ही गलत प्रूफ कर देती है। फिर डॉनी सॉरी बोल के वहां से चला जाता है, लेकिन डॉनी को ये भी पता चल जाता है कि जैमी के उसके ब्रदर के साथ भी रिलेशनशिप है और वो दोनों अक्सर इंटीमेट होते हैं। जैमी डॉनी को $50,000 देती है चुप रहने के लिए। फिर डॉनी वहां से चला जाता है, लेकिन फिर डॉनी को गिल्टी फील होता है कि वो टॉड के साथ ऐसा नहीं कर सकता। फिर नेक्स्ट डे टॉड की शादी होती है और वो वहां पर पहुंच जाता है और टॉड को सब कुछ बोल देता है और प्रूव भी करता है। फिर टॉड जैमी से ब्रेकअप कर लेता है और टॉड फिर सबके सामने डॉनी को एज अ फादर एक्सेप्ट कर लेता है और अपना रियल नाम हैंड सोलो है ये भी कहता है। फिर वो दोनों क्लब जाते हैं जहां टॉड कहता है कि वो डॉनी के सारे उधार चुका देगा, लेकिन डॉनी मना कर देता है। फिर डॉनी का दोस्त आके उसे कुछ कहता है और वो टीवी ऑन करता है, जहां पर हम देखते हैं कि डॉनी ने जिस मैराथन रनर पर पैसे लगाए थे वो जीत गया है और डॉनी भी $160,000 जीत जाता है और ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है।